The farmer, the fox and the corn problem तो एक farmer होता है जिसके पास chicken, fox and corn होती है and farmer को इन तीनों चीजों को लेकर एक river को cross करना है but the situation is कि जो fox है and the chicken बोथ हर hungry, दोनों ही भूके है and वो river को cross करते हुए एक time पर एक ही item को वोट में ले जा सकता है तो farmer chicken and fox दोनों को एक साथ नहीं छोड़ सकता है and साथ ही corn and chicken को भी एक साथ नहीं छोड़ सकता क्योंकि वो एक दूसरे को खा जाएंगे आप video post करके इसका solution सोच सकते हैं मैं इसका solution अभी बताने जा रहा हूँ तो पहले farmer chicken को अपने साथ लेगा and river के दूसरे साइड ले जाकर उसे छोड़ देगा फिर farmer वापस आएगा and fox को अपने साथ लाकर दूसरी साइड छोड़ देगा and chicken को fox से swap कर देगा chicken को वापस ले आएगा अब वो chicken को दूसरी साइड छोड़ कर corn को ले जाएगा and fox वाली साइड ले जाकर कॉर्ण को छोड़ देगा फॉक्स कॉर्ण को नहीं खाएगी इसलिए दोनों सेफ हैं अब फार्मर दूसरी साइड आएगा चिकेन को लेगा एन तीनों लोग रिवर के दूसरी साइड आ गए हैं क्या आपने भी यही सोचा था कमेंट जरूर कीजिए